हेलो गाइस, मोस्ट वेलकम। हम कर रहे हैं cost accounting, chapter number third चल रहा है material cost control. Chapter number third के तीन लेक्चर पहले अपलोड कर चुके हैं, जिसमें लास्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर थर्ड के अंदर मैंने आपको EOQ economic order quantity के बारे में समझाया था। आज लेक्चर नंबर फोर के अंदर हम EOQ को आगे बढ़ाएंगे और न्यूमेरिकल कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जिसमें कुछ एक्स्ट्रा भी हम करेंगे EOQ के साथ साथ। ओके, सो यहाँ पर पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर मैं आगे इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। क्वेश्चन में लिखा हुआ है the annual demand of an item 3200 unit, यानी कि आपको ए दे रखा है। ए का मतलब मैंने बताया था एनुअल कंजम्पशन, ठीक है। ए का मतलब क्या बताया था मैंने आपको, एनुअल कंजम्पशन। अब मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि आपने लेक्चर नंबर थर्ड, यानी कि आप मेरे कंटिन्यू लेक्चर देख रहे हैं तो आपको ये समझ आएगा, ठीक है। तो एनुअल कंजम्पशन दे रखा हमको 3200 unit units. The unit cost is rupees six, यानी कि cost price, price per unit या कॉस्ट पर यूनिट जो है वो आपको सिक्स रुपीज दे रखी है, जिसको मैंने बोला था सी, EOQ निकालते थे तो हम सी बोलते थे इसको, वो कितना है सिक्स रुपीज पर यूनिट। फिर दे रखा आपको inventory carrying cost is 25% per annum. तो ये आपको दे रखा है inventory carrying cost. Carrying cost का मतलब क्या हो गया यहाँ पर, स्टोरेज कॉस्ट से, यानी कि एस। तो एस आपको दे रखा है 25% पर एनम, परसेंटेज में दे रखा है। आगे दे रखा है if the cost of one order is 150, यानी कि ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर दे रखी है आपको 150। तो इसको मैंने बोला था ओ, तो ओ दे रखा है आपको 150 रुपीज पर ऑर्डर। ओके जी, ठीक। अब इन सब की मदद से हम क्या निकाल सकते हैं, EOQ। और आगे आपको बोला हुआ भी है क्वेश्चन के अंदर, डिटरमाइन फर्स्ट पॉइंट क्या पूछा, EOQ economic order quantity. अब EOQ का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, अगर आपको याद हो अच्छे से तो मैं यहां लिखा देता हूं EOQ का फॉर्मूला। EOQ का फॉर्मूला था under root two multiply by A multiply by O divide by C S, इसका अंडर रूट करना है। तो यहां पर टू क्या है, यहां पर टू का तो टू ही रहेगा। ए यानी कि एनुअल कंजम्पशन कितना है, तो एनुअल कंजम्पशन है 3200 यूनिट्स, तो हम यहां लिख देंगे 3200 यूनिट। ओ, ओ मतलब क्या हो गया, ऑर्डर कॉस्ट पर ऑर्डर, ये रहा ओ, वो कितना है आपका 150 रुपीज पर ऑर्डर। ओके, फिर आता है सी, सी मतलब यहां पर हो गया कॉस्ट पर यूनिट या प्राइस पर यूनिट, ये रहा आपका सी सिक्स रुपीज। ओके, फिर आता आपका एस, एस का मतलब था स्टोरेज कॉस्ट या केयरिंग कॉस्ट, ये रहा 25%, और मैंने बोला था ये हमेशा परसेंटेज में दे रखा होगा। अब इसका अंडर रूट करना है, तो इसको आपको सिंपली क्या करना है, पहले सॉल्व करना है। तो देखो कैसे सॉल्व करेंगे हम। सबसे फर्स्ट ऊपर वाले को मल्टीप्लाई कर देते हैं, two multiply by 3200 unit multiply by 150, तो ये आता है 96।
नौ लाख साठ हज़ार रुपये, nine lakh sixty thousand. Okay ठीक है, डिवाइड में सिक्स का ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे ना तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव। ओके, फिर अंडर रूट, तो अब नाइन लाख सिक्सटी थाउजेंड में अगर मैं डिवाइड कर दूं वन पॉइंट फाइव का तो आता है सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड। कितना आता है? छः लाख चालीस हज़ार। अब इस छः लाख चालीस हज़ार का हमको करना है अंडर रूट। अब अंडर रूट कैसे करना है, इसके लिए आपको कैलकुलेटर की मदद लेनी होगी और BCom वगैरह में बीबीए में कैलकुलेटर अलाउ होता है यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। तो ये six lakh forty lakh six lakh forty thousand rupees लिखा हुआ है जो आंसर आ रहा है। अब यहाँ पर ये अंडर रूट वाला बटन दबा दो, जैसे दबाओगे तो आ गया एट हंड्रेड यूनिट। तो आंसर हमारा आ गया एट हंड्रेड यूनिट। ये एट हंड्रेड यूनिट क्या आ गया, ये आठ सौ यूनिट आ गया हमारा EOQ, यानी कि इकोनॉमिक order quantity. ये देखो आंसर फर्स्ट का कितना आ रहा है एट हंड्रेड यूनिट। तो एट हंड्रेड यूनिट क्या हो गया हमारा EOQ, economic order quantity, यानी कि एक बार में जब हम ऑर्डर देंगे तो आठ सौ यूनिट मंगाएंगे और टोटल हमें कितनी मंगानी है तीन हज़ार दो सौ हमारा एनुअल कंजम्पशन है। साल में हम तीन हज़ार दो सौ यूनिट कंज्यूम करते हैं, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग में यूज करते हैं मटेरियल को, और आठ सौ आठ सौ करके मंगाएंगे। तो नेक्स्ट आपसे ये पूछा है क्वेश्चन के अंदर, सेकंड देखिए यहाँ पर number of order per year, कि एक साल में कितने ऑर्डर आप दोगे। तो इसको निकालना बहुत सिंपल है, इसका फॉर्मूला मैं यहाँ बता देता हूँ। सेकंड फर्स्ट हो गया, ये सेकंड क्या पूछा, नंबर ऑफ ऑर्डर। तो नंबर ऑफ ऑर्डर का फॉर्मूला बहुत ईजी है, फॉर्मूले की जरूरत ही नहीं, आप ऐसे ही निकाल सकते हैं नंबर ऑफ ऑर्डर। ठीक है, तो कितने ऑर्डर दोगे एक साल के अंदर, तो आपको टोटल यूनिट कितनी मंगानी है उसको बोलते हैं हम एनुअल कंजम्पशन, तीन हज़ार दो सौ। और एक बार में कितनी मंगाओगे, आठ सौ यूनिट। ये क्या हो गया हमारा EOQ। बस इस फॉर्मूले को अप्लाई कर देना है। अब इसको अगर फॉर्मूले को समझे ना तो समझ भी सकते हैं अपन। देखो हमको टोटल तीन हज़ार दो सौ यूनिट मंगानी है पूरे साल में, और एक बार में हम कितनी मंगाएंगे आठ सौ यूनिट, तो टोटल कितने ऑर्डर जाएंगे, कितने ऑर्डर जाएंगे, तो three thousand two hundred divide by eight hundred, तो फोर ऑर्डर। तो ये हो गया नंबर ऑफ ऑर्डर, यानी कि आठ सौ यूनिट एक बार मंगाएंगे, फिर आठ सौ और मंगाएंगे सोलह सौ, फिर आठ सौ और मंगाएंगे चौबीस सौ, फिर आठ सौ और मंगाएंगे तीन हज़ार दो सौ बत्तीस सौ। तो कितनी बार मंगाए, चार बार। तो नंबर ऑफ ऑर्डर कितने हुए, चार। ठीक है, अब यहां आता है गैप बिटवीन टू ऑर्डर। देखो यहां पर यह भी बोला हुआ है, है ना, टाइम बिटवीन टू ऑर्डर्स, दो ऑर्डर के बीच में लगने वाला टाइम। ठीक है, तो इसका फॉर्मूला बहुत ईजी कि भाई दो ऑर्डर के बीच में आप कितना गैप रखोगे। टोटल ऑर्डर आपको बारह महीने में फिल करने हैं ना, हाँ, तो दो ऑर्डर के बीच में गैप कितना रखोगे, मतलब एक बार आठ सौ यूनिट मंगा लोगे, तो उसके बाद में वापस दूसरी 800 यूनिट कब मंगाओगे, थर्ड वाली 800 यूनिट कब मंगाओगे, ठीक है। तो उसका फॉर्मूला क्या है भाई, मंथ कितने होते हैं साल में, क्योंकि 12 महीने होते हैं, वो ले लो और डिवाइड कर दो। सर डिवाइड किसका करें, नंबर ऑफ ऑर्डर का, नंबर ऑफ ऑर्डर। तो 12 महीने होते हैं एक साल के अंदर, तो 12, नंबर ऑफ ऑर्डर है 4, तो एक ऑर्डर के बीच में गैप कितना आ जाएगा, 3 मंथ्स। सर ये आंसर मंथ्स में आएगा, क्यों, क्योंकि ये ऊपर 12 हमने मंथ लिए हैं, ठीक है, ये 12 मंथ है, एक साल में 12 महीने होते हैं, ठीक है। तो 3 महीने में एक बार 800 यूनिट मंगाएंगे, फिर अगले 3 महीने में मंगाएंगे 800, 1600, फिर 3 महीने में 800 यूनिट मंगाएंगे तो हो जाएगी 2400, फिर 3 महीने में 800 यूनिट मंगाएंगे तो हो जाएगी 3200। तो इस तरीके से 800 800 यूनिट के बीच में 3-3 महीने का गैप होगा, मतलब 3 महीने में हमें ऑर्डर देंगे, तो 3 3 6, 3 9 और 3 12, तो ऐसे 12 महीने में हमारे टोटल ऑर्डर आ जाएंगे। अब मैं एक चीज़ और कराने वाला हूं जो यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है लेकिन क्वेश्चंस में आता है, इस क्वेश्चन में नहीं है, पूछा नहीं है, लेकिन हम कैलकुलेट कर सकते थे। यहाँ पर आपको जो हिंदी में लिखा हुआ है वो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट आते हैं कि सर आप थोड़ा हिंदी में भी साथ में हमको बता दीजिए। तो ये हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए जो हमारा पेड कोर्स है ना, उसमें भी हिंदी वाला मामला जो है हम दे देते हैं बच्चों के लिए, ताकि अगर किसी को इंग्लिश में प्रॉब्लम आ रही है तो हिंदी में पढ़ ले, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हिंदी मीडियम वाले लाइक ठोक दो, सब्सक्राइब कर दो, ताकि आपको भी मदद मिलती रहे। तो 3 पॉइंट थे, और इंग्लिश मीडियम वाले वो तो पहले से कर ही रहे होंगे, ठीक है, नाराज़ मत हो जाना, नहीं है सब स्टूडेंट होते हैं, Hindi medium, English medium, Marathi medium, ये मीडियम, गुजराती मीडियम, वो मीडियम, उससे क्या होता है, सबको पढ़ना तो यही है ना, है तो सब स्टूडेंट ही है ना, कर तो डिग्री तो BCom की मिलेगी, बीबीए की मिलेगी ना जी। सो, चलिए, स्टूडेंट स्टूडेंट होता है, टीचर टीचर होता है। चलिए आगे फोर्थ नंबर, इसलिए टीचर आपको बता रहा है जो यहाँ नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आपको कैलकुलेट करना सिखा रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन में पूछा होता है क्या, टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट कैलकुलेट करो, टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट, या इसको टोटल कॉस्ट भी बोलते हैं। कई बार क्वेश्चन में होता है कि भैया टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट या टोटल कॉस्ट निकालो इस मटेरियल वगैरह को खरीदने की, इन्वेंट्री की। तो उसका मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ टोटल कॉस्ट का। टोटल कॉस्ट का फॉर्मूला बड़ा सिंपल है और इजी है, आप चुटकियों में निकाल देंगे। देखिए मेरे साथ, टोटल कॉस्ट, इसका फॉर्मूला होता है, आप क्या कर लो, परचेज कॉस्ट ले लो, भाई मटेरियल को एक तो खरीदने की कॉस्ट होती है, हाँ, फिर उसके बाद उसके बाद आती है आपकी ऑर्डर कॉस्ट, ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस समझ सकते हैं, ऑर्डर कॉस्ट का मतलब वही, ठीक है। और थर्ड नंबर आ गई कैरिंग कॉस्ट या स्टोरेज कॉस्ट। और स्टार्टिंग में आपको बताया ना, मैंने इन दोनों के हिसाब से आपको बताया था कि अगर EOQ इकोनॉमिक ऑर्डर समझाया था ना, इकोनॉमिक order quantity, तो उसमें ऑर्डर कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट या स्टोरेज कॉस्ट को ही हम बैलेंस करके एक क्वांटिटी निकाल रहे थे, है ना। और इसके अलावा परचेज कॉस्ट तो होती ही खरीदने की, इन तीनों को जोड़ दो तो आपकी टोटल कॉस्ट आ जाएगी। अब मैं आपको यहाँ पर ऐड करके बताता हूँ। सबसे फर्स्ट हम लेते हैं परचेज कॉस्ट।
अब परचेज कॉस्ट बिल्कुल सिंपल निकल सकती है। कैसे कैसे निकलेगी सर? आप कितनी यूनिट कंज्यूम कर रहे हैं कि 3200 यूनिट कंज्यूम कर रहे हो, और एक यूनिट को खरीदने में कितने रुपए लगते हैं? छह रुपए। तो आ गई परचेज कॉस्ट। कहाँ लिखा हुआ ये रहा। टोटल कंजम्पशन कितना है? 3200, और कॉस्ट कितनी है एक यूनिट की? एक यूनिट मार्केट में खरीदने जाएंगे तो छह रुपए की मिलेगी, तो 3200 यूनिट कितने रुपए की मिल जाएगी? तो 3200 मल्टीप्लाई बाय 6, तो 19200 रुपए जी। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे क्या? ऑर्डर कॉस्ट, प्लस ही तो करना है, ऊपर वाला फॉर्मूला ले रहा हूं, ऑर्डर कॉस्ट। और ऑर्डर कॉस्ट बहुत इजी तरीके से हम निकाल सकते हैं। ऑर्डर कॉस्ट कैसे निकाल सकते हैं अभी? आप क्या करो कि टोटल ऑर्डर कितने देंगे ये पता लग कर लो, वो हमने ऑलरेडी पता कर लिया है, नंबर ऑफ ऑर्डर, ये देखो है ना कि भाई हम कितने ऑर्डर देंगे, टोटल ऑर्डर कितने देंगे, चार ऑर्डर देंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ नंबर ऑफ ऑर्डर कितने हमारे, फोर। अगर ये नहीं होता तो हम कैलकुलेट करना पड़ता। तो चार ऑर्डर देंगे हम साल में, और एक ऑर्डर देने में कितने रुपए लगते हैं, एक सौ पचास रुपए। ये देखो वन फिफ्टी रुपीज पर ऑर्डर, एक ऑर्डर के एक सौ पचास रुपए लगते हैं, और टोटल हम ऑर्डर देंगे चार, तो यहाँ आ जाएगा फोर मल्टीप्लाई बाय वन फिफ्टी। तो वन फिफ्टी क्या है, ऑर्डर कॉस्ट। फॉर एग्जाम्पल के लिए टैक्सी में सामान आ रहा है, तो एक बार टैक्सी वाला जब सामान लेके आएगा तो डेढ़ सौ रुपये लेगा, दूसरी बार जाएगा तो डेढ़ सौ और ले लेगा, तीसरी बार जाएगा तो डेढ़ सौ और ले लेगा, चौथी बार डेढ़ सौ और लेगा, चार ही ऑर्डर देने, तो टोटल कितने रुपए ले जाएगा हमारा ट्रांसपोर्ट का खर्चा, तो six hundred rupees. Okay, third number आता है आपका केयरिंग कॉस्ट। केयरिंग कॉस्ट मैं बता देता हूं, केयरिंग कॉस्ट इसका फॉर्मूला सिंपल यूज करो और केयरिंग कॉस्ट कैलकुलेट करो। वो आता है EOQ upon two divide by C S, sorry EOQ divide by two multiply by C S. EOQ का मतलब क्या हो गया यहाँ पर, इकोनॉमिक order quantity. क्या हो गया, इकोनॉमिक order quantity. और वो हमने पहले से ही कैलकुलेट कर रखा है। देखो इकोनॉमिक order quantity हमने निकाला ना, कितनी आई थी, 800 यूनिट आई थी हमारी EOQ, यस। तो 800 यूनिट ले लो, ठीक है सर ले लिया। डिवाइड टू का टू मल्टीप्लाई बाय सी, सी का मतलब कॉस्ट पर यूनिट या प्राइस पर यूनिट, ये रहा सिक्स रुपीज, और स्टोरेज कॉस्ट ये रहा एस ट्वेंटी फाइव। तो सी और एस लेना है, यानी कि सिक्स को मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी फाइव से, तो सिक्स को मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी फाइव परसेंट से। पहले इसको सॉल्व करना सबसे पहले, ठीक है, पहले इसको सॉल्व करना। तो सिक्स का ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे तो आएगा वन पॉइंट फाइव, इधर आठ सौ डिवाइड बाय चार दो। अब आठ सौ को आप इसको सॉल्व कर दो ना यार, आठ सौ में दो का डिवाइड करोगे चार सौ मल्टीप्लाई बाय वन पॉइंट फाइव तो आ गया सिक्स हंड्रेड। तो ये वापस सिक्स हंड्रेड आ गई आपकी केयरिंग कॉस्ट। बाई चांस यहाँ दोनों सेम आ रही है। अब इन तीनों की टोटल करो तो आपकी आ जाएगी टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट या टोटल कॉस्ट। उन्नीस हज़ार दो सौ में गुड्स खरीदा, छः सौ रुपये में ट्रांसपोर्ट के खर्चे लगे और छः सौ रुपये उसको केयर करने, स्टोर करने के, उसके इंश्योरेंस वगैरह के लगे, तो टोटल बीस हज़ार चार सौ रुपये आ गई हमारी टोटल कॉस्ट। तो बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए कि टोटल कॉस्ट ऐसे निकालते हैं, और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको पता रहे कि ये क्वेश्चन है जिसका मैंने सॉल्यूशन कराया है यहाँ पर। और उसके बाद में यहाँ स्क्रीनशॉट ले लीजिए EOQ निकालने का, नंबर ऑफ ऑर्डर निकालने का। मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ उसको ताकि आप आराम से ले सको। ये सॉल्यूशन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। मैं हट ही गया हूँ ना साइड में, हाँ ओके। सो, अब आप अपने बुक के क्वेश्चंस करेंगे तो आपसे हो जाएंगे, क्योंकि काफ़ी सारे फॉर्मूलाज मैंने आपको बताए हैं। तो आई होप आपको इससे काफ़ी मदद मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें आप। अब लग रहा है कि सब्सक्राइब होना चाहिए ना, कंटेंट आ रहा है ना कंटिन्यू, तो ऐसा एक भी स्टूडेंट नहीं होना चाहिए जो सब्सक्राइब नहीं कर रहा हो। तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, दूसरों से सब्सक्राइब कराइए, सपोर्ट चाहिए आप लोगों का, ताकि ग्रेजुएशन लेवल पर मैं ऐसे ही कंटेंट आपके लिए लाता रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.